एक सौ छप्पन का अभाज्य गुणनखंड kaise kare, स्टेप बाय स्टेप सीखेंगे। बच्चों पहले आप इस बात को समझिए कि अभाज्य गुणनखंड का मतलब क्या है। इसका मतलब है किसी भी संख्या को अपनी अभाज्य संख्याओं के गुणा के रूप में लिखना। तो अभाज्य संख्याएं कौन सी है? दो, तीन, पाँच, सात। एक से लेकर दस तक कितनी है? चार। उसके बाद आगे आपकी ग्यारह, तेरह, सत्रह, उन्नीस। ओके, हम अपना सर्वप्रथम दो से डिवाइड करना चेक करते हैं। तो क्या एक सौ छप्पन दो से विभाज्य है? यस। इसमें दो का भाग दिया, कितनी बार गया? सात बार। <coughs> फिर माइनस किया, एक आ गया, छः को यहाँ लेके आ गए, आठ बार, सोलह आ गया, माइनस किया, जीरो आ गया। शेषफल जीरो आ रहा है, इसका मतलब एक सौ छप्पन जो है दो से विभाज्य है। भाग दिया दो का कितनी बार गया? सात बार और आठ बार। फिर इसमें दो का भाग जा रहा है, यस। कितनी बार गया बच्चों? तीन बार। सात माइनस छः एक आ गया, आठ आया तो अट्ठारह बन गया, अट्ठारह में नौ बार, कितना आ गया? उनचालीस। ऐसे डायरेक्ट डिवाइड नहीं कर पा रहे हैं तो हमेशा ऐसे आप डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, आसान है। अब इसमें देखो क्या ये दो से विभाज्य है, तो इसमें दो का भाग करके चेक किया तो ये दो से विभाज्य नहीं है। तो फिर तीन का चेक किया तो ये आपका तीन से विभाज्य है, भाग गया एक बार और तीन बार, कितना आ गया? तेरह। तो हम जानते हैं आगे के प्राइम नंबर कौन से हैं, ग्यारह, तेरह, सत्रह, उन्नीस। तो आप देख सकते हैं तेरह एक प्राइम नंबर है, तो प्राइम नंबर आपका खुद से ही डिविजिबल रहेगा। तो एक सौ छप्पन के हमारे पास यहाँ पर ये अभाज्य गुणनखंड आ गए। दो कितनी बार है? दो बार है, तीन एक बार है, तेरह एक बार है। इसको क्या लिख सकते हैं? दो दो बार है तो दो की घात दो, तीन की घात एक और तेरह की घात एक, ऐसा लिख सकते हैं। अब देखिए घातों का योग करना है, कभी कभार आपको ऐसे question भी पूछा जाता है, दो प्लस एक प्लस एक ऐसा आ जाएगा, ठीक है।